अस्सलाम वालेकुम। Mathematics ninth science chapter number three exercise 3.2। अब इसके फर्स्ट क्वेश्चन की स्टेटमेंट है, find the common logarithm of each of the following numbers. अब हमें कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, हमने उनके कॉमन लोगारिथम फाइंड करने हैं। कॉमन लॉग किस तरह फाइंड करते हैं? पहला इसका जो पार्ट है वो दिया हुआ है two thirty two point nine two. हमने इसका कॉमन लॉग मालूम करना है। कॉमन लोगारिथम मालूम करने के लिए सबसे पहले आपको दो चीज़ों का पता होना चाहिए। एक हमारे पास कहलाता है करैक्टरिस्टिक और एक कहलाता है मंटीसा। नंबर वन करैक्टरिस्टिक और मंटीसा। अब ये करैक्टरिस्टिक और मंटीसा हम किस तरह फाइंड करते हैं वो देखते हैं। अब ये जो नंबर आपको दिया हुआ है, इस नंबर को सबसे पहले आप साइंटिफिक नोटेशन में लिखें। तो अगर इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखें, ये हम सीख चुके हैं कि साइंटिफिक नोटेशन में लिखने के लिए डेसिमल पॉइंट जो है वो वन नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद आना चाहिए। फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट के बाद मींस ये जो पॉइंट यहाँ पर है ये टू के फ़ौरन बाद आना चाहिए। तो अगर हम टू के बाद लिख लें तो अब ये क्या बन जाएगा, two point three two nine two multiply ten raise power. अब टेन पावर कितनी बनेगी, जितने इसने जंप लगाए हैं, वन टू, टेन पावर टू। हम थ्री पॉइंट वन एक्सरसाइज में साइंटिफिक नोटेशन में लिखना सीख चुके हैं। अब यहाँ पे देखें, ये जो टेन की पावर टू होती है इसे हम कहते हैं करेक्ट करेक्टरिस्टिक। करेक्टरिस्टिक हमारे पास आ गया टेन पावर टू। अब हमने निकालना है मंटीसा। अब मंटीसा निकालने का एक मेथड तो ये है कि हम बुक के लास्ट पे जो टेबल्स दिए हुए हैं उन टेबल्स की मदद से मंटीसा फाइंड करें। दूसरा मेथड ये है कि हम कैलकुलेटर्स यूज़ करें और मंटीसा फाइंड कर लें। तो कैलकुलेटर वाला मेथड इजी है और आपको पेपर्स में कैलकुलेटर अलाउ है, तो इस वजह से आप कैलकुलेटर वाला मेथड करें। कैलकुलेटर पे करना क्या आप लोगों ने, कैलकुलेटर पे सबसे पहले आपने लिखना है लॉग। ये लॉग का बटन है, इस लॉग के बटन को प्रेस करना है। देन आगे आपने लिखना है two point three two nine two, तो लिखते हैं two point three two nine two और प्रेस आपने कर देना है इक्वल। तो जब आप इक्वल प्रेस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा Zero point three six seven two zero six seven eight one four. आपने क्या करना है, पॉइंट के बाद फोर डिजिट्स तक लिखना है, फोर डेसिमल प्लेसेस तक। तो ये हमारे पास फिर क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा zero point zero point three six seven two. ये आ गया हमारे पास मंटीसा। तो करेक्टरिस्टिक भी आ गया, मंटीसा भी आ गया। सबसे पहले जो नंबर दिया उसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखें। टेन की जो पावर होगी वो करेक्टरिस्टिक होगी और जो ये नंबर साथ में आ जाएगा इसका अगर लॉग लेंगे तो जो आंसर आएगा उसके four first four decimal places तक लिख लेना है। अब हम लिखते हैं जी जो चीज़ हमें रिक्वायर्ड थी, log of two thirty two point nine two. Two thirty two point nine two का हमने लॉग मालूम करना था कितना है, तो वो कैसे लिखेंगे, वो लिखेंगे करेक्टरिस्टिक पहले पॉइंट, पॉइंट के बाद थ्री सिक्स सेवन टू। याद रखिएगा ये हमेशा ज़ीरो पॉइंट समथिंग आएगा। तो ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। अब देखें इसका सेकंड पार्ट सॉल्व करते हैं। सेकंड पार्ट हमारे पास क्या दिया हुआ है, सेकंड पार्ट में नंबर दिया हुआ है two twenty nine point three twenty six. हमने इसको सॉल्व करना है, इसका लोगारिथम फाइंड करना है। अब इसका लॉग फाइंड करने के लिए अगेन हमें दो चीज़ें चाहिए। पहली चीज़ हमें क्या चाहिए होती है, करेक्टरिस्टिक। सेकंड चीज़ हमें क्या चाहिए होती है, मंटीसा। अब करेक्टरिस्टिक और मंटीसा किस तरह फाइंड करते हैं, हम इस नंबर को लिखते हैं रफ में twenty nine point three two six. Now इसको चेंज करें, इसको कन्वर्ट करें साइंटिफिक नोटेशन में। ये ऑर्डिनरी नोटेशन है, थ्री पॉइंट वन में पढ़ चुके हैं। इसको हमने कन्वर्ट करना है साइंटिफिक नोटेशन में। कैसे कन्वर्ट करेंगे, जो डेसिमल पॉइंट है वो वन डिजिट के बाद आना चाहिए और वो डिजिट ज़ीरो नहीं होना चाहिए। Decimal point first non zero digit के बाद होना चाहिए। मल्टीप्लाई टेन रेज पावर। अब देखें पॉइंट ने कितने जंप किए हैं, वन जंप किए है, और जब राइट साइड से लेफ्ट साइड पे पॉइंट आता है तो हमेशा पावर प्लस वाली आती है। ठीक हो गया। अब करेक्टरिस्टिक होगा वन। अब आ जाती है बात मंटीसे की। मंटीसा कैसे फाइंड करेंगे, अगेन कैलकुलेटर, कैलकुलेटर पे लिखें लॉग, लॉग वाला बटन प्रेस करें। लॉग के बाद आपने लिखना है two point nine three two six, लिख लिया। अब इक्वल प्रेस करें, इक्वल यहाँ पे लिखा हुआ है, तो जब इक्वल आप प्रेस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा zero point four six seven two. अब फोर Zero point four six seven two, ठीक हो गया। अब आपने यहाँ तक लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, अब हम लिखेंगे log of 29.326 is equal to characteristic पहले पॉइंट देन 4672, ये इसका आ गया आंसर। अब हमने इसका करते हैं थर्ड वाला पार्ट, 1 2 3, नंबर आपको दिया हुआ है 0.0032, यहाँ पे एक और ज़ीरो है, 0.00032, सॉरी वो ज़ीरो आपको नज़र नहीं आ रहा लेकिन एक और ज़ीरो है। नाउ अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अगेन आप रफ में लिखें 0.00032, देन इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखें तो वो हमारे पास आ जाएगा, पॉइंट कितने जंप करेगा, 1 2 3 4 4। अब देखें पॉइंट लेफ़्ट साइड से आ रहा है और जब भी पॉइंट लेफ़्ट साइड से आता है तो हम पावर माइनस में लिखते हैं। अब देखें अब इसका करेक्टरिस्टिक क्या होगा और मंटीसा क्या होगा। इसका जो करेक्टरिस्टिक होगा वो होगा माइनस फोर, टेन की पावर माइनस फोर है, लेकिन इसको करेक्टरिस्टिक हमेशा साथ माइनस नहीं लिखते होते, फोर लिख के ऊपर बार लगा देंगे। इसका मतलब है करेक्टरिस्टिक हमारे पास माइनस फोर है। आपने माइनस यहाँ पे साइन नहीं लिखना, आपने ऊपर बार लगा देनी है। ठीक हो गया, याद रखें हमेशा ऊपर बार लगाते हैं करेक्टरिस्टिक में, नेगेटिव आए तो। अब मंटीसा कैसे फाइंड करेंगे, वैसे ही कैलकुलेटर, कैलकुलेटर पे आप लिखें log of 3.2 then press equal, तो आपके पास आ जाएगा 0.5051। तो यहाँ तक फोर डेसिमल प्लेसेस, तो हम लिखेंगे 0.5051। तो जिसका हमने लॉग फाइंड करना है वो क्या आएगा, log 0.00032 is equal to 4 ऊपर बार लें जी, ये हमने फाइंड कर लिया। क्या फाइंड किया हमने, log of 0.00032। अब इसका फोर्थ वाला पार्ट करते हैं, नंबर 4।
अब फोर वाले पार्ट में जो नंबर दिया हुआ है वो है zero point three two zero six. अब इस नंबर को, इस नंबर का हमने कॉमन लोगारिथम लेना है। अब इस नंबर का कॉमन लोगारिथम किस तरह लेंगे? अगेन वैसे ये नंबर लिखें zero point three two zero six, scientific notation में इसे चेंज करें, three point two zero six multiply ten power one, plus आएगा माइनस, जी माइनस आएगा। क्यों? क्योंकि पॉइंट, डेसिमल पॉइंट जो है वो लेफ़्ट साइड से राइट साइड की तरफ आ रहा है, तो ये नेगेटिव आ गया। अब इसका लिखेंगे करेक्टरिस्टिक। करेक्टरिस्टिक आएगा वन बार, हमेशा माइनस में करेक्टरिस्टिक आए तो हम ऊपर लिख लेते हैं। हम अब लिखते हैं मंटीसा। मंटीसा इसका क्या आएगा? मंटीसा आएगा लॉग ले लें, log of 3.206 is equal 0.5059, 0.5059। अब हम लिखते हैं जी जो चीज़ हमें रिक्वायर्ड थी, हमें रिक्वायर्ड था log of 0.3206 which is equal to 1 bar dot five zero five nine. लीजिए हमारे पास 3.2 का फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो गया। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।